<laughs>
तो आज हम बात करेंगे इफ फॉर्मूला में नेस्टेड इफ का। तो नेस्टेड इफ की जरूरत क्यों पड़ती है?
हाँ।
नेस्टेड इफ क्या एक नाम का फॉर्मूला है? जी नहीं, इफ वही है। नेस्टेड इफ इसलिए बोलते हैं क्योंकि एक इफ के दूसरा तीसरा तीसरा एक जाल की तरह बन जाता है, इसलिए उसको नेस्टेड इफ कहा जाता है। ठीक है,
हाँ।
देखिए क्या होता है कि जब हमारे पास multiple conditions with multiple results होते हैं तो वहां पे हम एंड और का इस्तेमाल नहीं कर सकते। जैसे कि यहाँ पे देखिए कि 50 टू 80 के बीच में 800 है, अगर ये लास्ट क्लास में सिर्फ ये था तो हमने एंड का इस्तेमाल कर लिया था, राइट? क्योंकि मेरे पास मल्टीपल कंडीशन with single result, but यहाँ पे multiple condition with multiple result है।
हाँ हाँ जी।
जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं कि 50 टू 80 हुआ तो 800, गेट लेस देन 50 हुआ तो 100, ग्रेटर देन 80 हुआ तो 200। ठीक है, तो यहाँ हम बात करेंगे नेस्टेड इफ का कि इफ हमने इसको सेलेक्ट किया और हमने बोला कि अगर a greater than equal to 50 है, इसके अंदर एक और इफ लगाया कि a less than equal to 80 है, अगर ऐसा है तो 800 शो, अदरवाइज 200 नहीं तो 100।
ठीक है जी। हाँ।
ठीक है, अब दो इफ इसके अंदर दो, एक यहाँ पे एक और लॉजिक ऑपरेटर हो गया, ट्रू पार्ट में दूसरा इफ हो गया और फॉल्स पार्ट में 100 हो गया। मतलब यहाँ अगर ट्रू हुआ तो दूसरा इफ चलेगा, अगर यहाँ फॉल्स हुआ तो सीधे 100 को शो कर देगा। अब यहाँ ट्रू हुआ तो 800 शो करेगा, नहीं तो 100 को शो कर देगा। ठीक है, समझे पवन जी? अब इसी का और में आते हैं तो हमें यहाँ पे कि अगर ए इक्वल टू सैटरडे है तो यहाँ पे आना चाहिए एच टी। फिर इफ अगर ए इक्वल टू संडे है तो आना चाहिए ऑफ, अदरवाइज ओपन। तो यहाँ दोनों को कंपेयर कीजिए। अगर आपके पास एंड का कंसेप्ट है तो हर दूसरा इफ पहले इफ के अंदर आएगा ट्रू पार्ट में, ठीक है। और और का कंडीशन हो तो हर इफ दूसरा इफ पहले इफ के फॉल्स पार्ट में आएगा, मतलब दूसरा इफ तभी चलेगा जब पहला इफ काम ना करे। अब इसी एग्जांपल यहाँ बढ़ते हैं। यहाँ मुझे पास और फेल देना है, लेकिन मुझे बताना भी है कि किस सब्जेक्ट में पास है, किस सब्जेक्ट में फेल है, सॉरी।
सर ये एक मिनट दोबारा बोलो कि ये एंड रिजल्ट में वो फॉल्स का पार्ट बनेगा और इफ और एंड नहीं है तो वो ट्रू का पार्ट बनेगा, राइट?
एंड अगर एंड का मेथड है तो पहला इफ दूसरे दूसरा इफ पहले इफ के ट्रू पार्ट में, ठीक है। और है तो दूसरा इफ पहले इफ के फॉल्स पार्ट में।
ओके।
समझे?
हाँ।
सिंपल सा मेथड है इसका। आगे समझ में आ जाएगा,
ये एक बार अपने हाथ से करो।
आगे समझ में आ जाएगा, देख लेते हैं।
हाँ हाँ।
अब यहाँ हमें देना है कि <laughs> पास और फेल देना है, और कौन सा सब्जेक्ट में फेल है वो देना है। तो यहाँ पे इफ लगाया और इसको सेलेक्ट किया कि अगर a greater than equal to thirty है तो पास, ठीक है।
हम्म।
फिर इसको सेलेक्ट किया, नहीं माफ कीजिए गलत दिया, पास नहीं करना है, कि अगर बी टू अगर ग्रेटर देन इक्वल थर्टी है तो दूसरा इफ चले, सी टू को चेक कर, मैंने सब्जेक्ट को चेक, सब्जेक्ट टू को चेक, फिर तीसरा इफ चलेगा, सब्जेक्ट थ्री को चेक करेगा, फिर चौथा इफ चलेगा, सब्जेक्ट फोर को चेक करेगा। सॉरी यहाँ पे कॉमा देना भूल गया, हाँ कॉमा, इसको सेलेक्ट किया, greater than equal to thirty, तो यहाँ पे आएगा हमारा पास, मतलब आएगा फेल। फेल में कौन सा सब्जेक्ट? सब्जेक्ट फोर, समझे? अब जैसे कि यहाँ देखिए, यहाँ पे आ गया, हमने इस इफ को पूरा कर लिया, ये conditions true part false part.
जी।
अब इस इफ में आते हैं, तो इस इफ का सिर्फ ट्रू पार्ट है, ये कंडीशन हुआ, ये ट्रू पार्ट हुआ, फॉल्स पार्ट तो नहीं है ना, यहाँ देख रहे हैं फॉल्स पार्ट हाईलाइटेड नहीं है, तो यहाँ पे हम कॉमा करेंगे तो देखिए फॉल्स पार्ट हाईलाइटेड हो गया, हो गया हाईलाइटेड।
ओके okay. Okay.
यहाँ पे सब्जेक्ट थ्री फेल कर देते हैं, फिर क्लोज किया, अब देखिए यहाँ आ गए।
Okay okay.
अब इस इफ का ट्रू पार्ट यह हो गया कंडीशंस, और ये पूरा का पूरा हो गया ट्रू पार्ट। यहाँ देखिए हाईलाइटेड है ट्रू पार्ट, और जैसे मैं यहाँ पे कॉमा डालूंगा आप देखेंगे फॉल्स पार्ट हाईलाइटेड हो गया। यहाँ पे subject to fail,
No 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 sir, रुको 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 सर, रुको रुको रुको, कंप्यूटर हो रहा है।
क्या कंफ्यूजन बताइए,
देखो, if B two greater than equal to thirty है, हमने चेक किया तो वो अगर है तो ठीक है, नहीं हुआ तो वो नेक्स्ट पर शिफ्ट किया, फिर उसके बाद वो नेक्स्ट पर शिफ्ट किया।
मैं बताता हूँ, एक मिनट, एक मिनट मैं आपको समझाता हूँ, एक मिनट नहीं, मैं पूरा करने दीजिए फिर समझाता हूँ, और दूसरा तरीका ही बताऊंगा कंफ्यूजन ना होने। देखिए यहाँ देखिए, ये पहला इफ चेक करेगा, अगर पहला इफ को लगा कि हाँ बी टू सेटर थर्टी से ऊपर है तो दूसरे इफ को फॉरवर्ड करेगा, नहीं तो इस इफ का जो false part subject one fail है इसको शो कर दे, ठीक है।
ओके।
दूसरा इफ, दूसरा इफ चेक करेगा, कंडीशन ट्रू हुआ तो तीसरे इफ को फॉरवर्ड करेगा, नहीं तो ये क्या करेगा, सीधे इसको शो कर देगा। फिर चौथा, तीसरा इफ चेक करेगा, अगर है तो चौथे इफ को फॉरवर्ड करेगा, नहीं तो ये अपना फॉल्स जो है वो शो कर देगा। और चौथा इफ चेक करेगा, अगर ट्रू हुआ तो पास देगा, अदरवाइज फेल देगा। समझे?
Okay sir.
क्लियर है? अब बात आती है लगाने की कि एक साथ लगाने में कंफ्यूजन हो तो क्या करें।
हाँ ठीक है सर।
तो मेरा वही पुराना फॉर्मूला मर्जिंग मेथड। आप क्या करेंगे, बोलेंगे इफ अगर a greater than equal to thirty है तो पास, ठीक है, अदरवाइज सब्जेक्ट वन फेल। समझे? फिर वापस इफ अगर a greater than equal to thirty है तो पास, नहीं तो सब्जेक्ट टू फेल।
ठीक है हाँ।
समझे?
हाँ ठीक है।
फिर यहाँ पे इफ तीसरा सब्जेक्ट अगर, अगर a greater than equal to thirty है तो पास, नहीं तो सब्जेक्ट फोर, थ्री है ना, हाँ थ्री फेल। फिर यहाँ पे हम देंगे इफ अगर चौथा सब्जेक्ट अगर ग्रेटर देन इक्वल टू थर्टी है तो पास, नहीं तो फेल, सब्जेक्ट फोर फेल।
ठीक है जी।
अलग अलग लगा दिया सर आपने।
ठीक है जी। ठीक है जी।
अब मुझे क्या करना है, सबको मर्ज करना है। तो ए जो है इसको उठाता हूं और लास्ट, लास्ट से फर्स्ट की तरफ, ठीक है सर। तो लास्ट वाले इफ को उठाया, इक्वल के बाद कॉपी किया और चले आए तीसरे इफ में। यहां जहां पे पास था उसके जगह पे हम चौथा इफ को पेश कर देंगे, ठीक है, समझे कि नहीं सर?
हाँ वही, हाँ ठीक है।
हाँ, मैंने क्या किया, चौथे इफ को कॉपी किया और हम तीसरे इफ के जो पास लिखा हुआ था, टू पार्ट था, उसके अंदर कर दिए पेस्ट। इक्वल कॉपी मत कीजिएगा, मतलब चौथा इफ को डिलीट किया जा सकता है। अब तीसरा और चौथे इफ को उठाएंगे हम यहां से, ठीक है, और दूसरे इफ के पास वाले में पेस्ट कर देंगे तो एंटर मार देंगे। और तीसरा, दूसरा, तीसरा, चौथा इफ को उठाएंगे और पहले वाले के अंदर कर देंगे पास की जगह पे फेल, पास की जगह पे पेस्ट। अब ये रहा आपके सामने। अब आपको इस मेथड से लगा लो या इस मेथड से लगा लो, समझे कि नहीं?
हाँ हाँ ठीक है जी।
क्लियर है?
हाँ गुड, आज लगा कुछ, हाँ पढ़ाई की हमने, ठीक है।
ठीक है। अब इसी में आते हैं कि अगर आपका और का मेथड हो कि भाई इसमें किसी एक माने किसी एक में भी अगर मिल जाता है
हम्म।
ट्रू तो ट्रू कर दे,
हाँ।
वाई मिल जाता है तो, तो इफ हमने बोला कि पैन अगर वाई है तो पैन उसको अगर वाई मिल गया तो दूसरा क्यों चेक करेगा, यहीं पे ओके कर दे क्या,
हम्म। हम्म।
क्योंकि कोई एक मिल गया तो ओके दे देना है, तो पैन मिल गया तो ओके कर दो, पैन नहीं मिला तो फिर दूसरा इफ लगेगा और डीएल को चेक करेगा। अगर डीएल मिल गया वाई तो यहीं पे ओके कर देगा, आगे चेक ही नहीं करेगा क्या। फिर ऐसे ही तीसरा चौथा पांचवा ये लेते देते चला जाएगा।
ठीक है। ठीक है।
इफ इसको सेलेक्ट किया that is equal to Y तो ओके, और यहाँ पे if that is equal to Y तो ओके, अदरवाइज लास्ट में करेंगे पेंडिंग, क्योंकि यहाँ पेंडिंग होने के चांस एक ही बार है, ओके होने के पांच बार है।
ठीक है।
ठीक है, आ गया।
हम्म। हम्म।
अब चलिए कुछ और चीज चलते हैं। जैसे मान लीजिए मुझे इसमें ग्रेडिंग system देना है, तो हम नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ देते हैं इक्वल if, अगर F two is less than equal to forty है, अगर चालीस से नीचे है तो यहीं पे सी दे दो और किस्सा खत्म करो, आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है। नहीं है तो फिर दूसरा इफ लगेगा, और ये लेस देन इक्वल टू अगर ए सिक्सटी है तो एट्टी है ना, सॉरी एट्टी है, तो यहाँ पे दे बी ग्रेड। फिर if less than equal to hundred है तो दे ए ग्रेड, समझे?
ठीक है।
अदरवाइज तो हमने जो मेथड हमने लगाया था और के लिए वही मेथड यहाँ लगाते चला गया। अब आपके पास अगर नया Excel है ना तो एक फॉर्मूला आया इफ्स का, इसको भी लगा सकते हैं।
ठीक है जी।
इससे क्या होगा कि जस्ट कंडीशन, अपना कंडीशन देते चले जाइए और रिजल्ट देते जाइए, बार बार इफ लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
ये इफ्स क्या है? मतलब?
ठीक है, देखिए ना यहाँ पे पता चला कुछ कि नहीं?
एक मिनट सर।
पता चला?
नहीं।
चलिए तो एक काम करते हैं, फॉर्मूला टेक्स्ट का फॉर्मूला लगाते हैं। एक फॉर्मूला टेक्स्ट नाम का फॉर्मूला होता
नहीं नहीं, इसका ही बताओ सर, पहले इसका ही बताओ।
है। देखो अब नहीं नहीं मैं बता रहा हूँ ना, एक मिनट। दोनों फॉर्मूला में कोई सिमिलर में ज्यादा प्रॉब्लम ये नहीं है, दिक्कत नहीं है। अब चेक, अब देखिए,
तो दो, लेकिन सर दोनों में सिमिलरिटी सेम तो आ रही है। अच्छा, बस बार बार इफ यूज नहीं करना है बस।
हाँ आप पकड़े, आप सही पकड़े, वो भाभी जी वाले सही पकड़े।
हाँ? अच्छा ठीक है, ओके ओके।
समझ में आया?
तो, तो सर इसमें अच्छा बस ज्यादा वर्क नहीं है, बस इसका ये यूज है बस, और कोई यूज नहीं है सर बस।
हाँ ये लेटेस्ट हुआ ना, ये लेटेस्ट Excel फॉर्मूला है, पहले ही इस्तेमाल होता था। 2019 तक हम इसी को इस्तेमाल करते थे, उसके बाद ये फॉर्मूला आया।
अच्छा ठीक है सर, ठीक है, ओके।
समझ ना आपको?
हाँ।
तो ये फॉर्मूला आप लगाते हैं तो हो सकता है थर्टीन पे टेन पे वर्क नहीं करेगा, एरर आ जाएगा एन का, हैश एन का। बट ये फॉर्मूला थ्री पे भी चलेगा, सब पे चलेगा, समझे?
अच्छा जी। अच्छा अच्छा जी, ठीक है जी।
चलिए अब इसी में एक, एक जो एक और एग्जांपल देते हैं कि मुझे इंसेंटिव निकालना है। जीरो टू फोर्टी हो तो five hundred, forty to eighty हो तो one thousand, eighty to hundred हो तो fifteen hundred, greater than hundred पे टू थाउजेंड, ठीक है?
ठीक है जी। हम्म।
तो यहाँ हमने लगाया फॉर्मूला। अभी यहाँ क्या लगाऊं, इफ लगाऊं या इफ्स लगाऊं, बताइए।
इफसी लगाओ अब जब नया है तो। <laughs> काम बचेगा।
हाँ इफ्स, इफ्स में हमने सेलेक्ट किया और लेस देन इक्वल टू हमने किया forty, forty forty less than forty है तो फाइव हंड्रेड। फिर वापस हमने जे टू को सेलेक्ट किया और लेस देन इक्वल टू एट्टी, तो क्या होगा वन थाउजेंड, फिर कॉमा, फिर J two is less than equal to hundred तो आपका फिफ्टीन हंड्रेड, और फिर इसको सेलेक्ट किया, बोला ग्रेटर देन वन हंड्रेड तो टू थाउजेंड, ठीक है,
ठीक है।
और नीचे ड्रैग कर दो। अब इसी के तर्ज पे हम बाकी सारे काम भी करते हैं, जैसे कि बिजली बिल का, जैसे कि इनकम टैक्स का, समझे?
हाँ हाँ।
तो आ, क्या बताऊं, इनकम टैक्स बताऊं या बिजली बिल बताऊं, बताइए कौन सा बताऊं? कोई एक ही बताऊंगा, एक आपको करना है।
जो आपकी इच्छा वो कर लो सर।
चलिए बिजली बिल करते हैं, इनकम टैक्स तो
आप बिजली, हाँ बिजली बिल कर लो। हाँ बिजली बिल कर लो।
देखिए बिजली बिल क्या होता है, स्लैब के अकॉर्डिंग होता है।
हाँ।
जैसे कि अगर 200 यूनिट हुआ तो तीन रुपए पच्चीस पैसे की यूनिट चार्ज होगी, 200 से 400 यूनिट आया तो चार रुपए की पंद्रह पैसे, और इसी तरह से स्लैब बढ़ रहा है।
ठीक है।
मान लीजिए मेरा 1240 यूनिट आया तो कितना पैसा दूंगा? अब कुछ लोग बोलेंगे कि डायरेक्ट ग्यारह रुपये पैंतालीस पैसे से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे क्या,
हम्म।
लेकिन गलत है।
ऐसे कैलकुलेशन नहीं होती है। 200 की कैलकुलेशन हमने अगर तीन रुपये पच्चीस पैसे की है तो जुड़ेगा तीन रुपये पच्चीस पैसे के हिसाब से।
ठीक है सर।
तो 200 यूनिट जुड़ा तीन रुपये पच्चीस पैसे के हिसाब से, फिर 200 यूनिट उठा चार रुपये पंद्रह रुपये के हिसाब से, फिर इसी तरह से होते गया। फिर 240 यूनिट जो है ग्यारह रुपये पचास के हिसाब से, तो टोटल बिल कितना हुआ तिरासी सौ चालीस।
ठीक है सर। ठीक है सर।
समझे?
ठीक है सर।
तो सेम कैलकुलेशन कैसे करेंगे यहाँ पे, जैसे यूनिट यहाँ पे, तो चलिए ध्यान रखिएगा थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, तो इसमें हम इफ्स लगाते हैं, ठीक है ना। सेम कंडीशन जो आपने लगा, अभी तक लगाया है ना, आ, इस स्कोर पे इंसेंटिव में वही वही है, बस कैलकुलेशन बदल गया है रिजल्ट का, बाकी सब सेम है।
ठीक है। हाँ हाँ। ओके। हाँ।
जैसे मैंने बोला कि अगर a less than equal to two hundred है तो कुछ करना ही नहीं है, जो यूनिट आया उसको मल्टीप्लाई बाय तीन रुपए पच्चीस पैसे, ठीक है सर?
ठीक है, ये तो सिंपल हुआ।
जी हाँ। फिर यहाँ पे हमने बोला कि अगर ए लेस देन फोर हंड्रेड है, अगर फोर ऐसा है तो ये 650 आपको दिख रहा है ना,
हाँ।
ये तो लगेगा ही लगेगा 200 का, क्या सर?
हाँ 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 हाँ।
और फिर हम इसमें से अपना 200 माइनस कर देंगे, जो बचेगा उसको हम चार रुपये पंद्रह पैसे के हिसाब से करेंगे मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करेंगे चार रुपये पंद्रह पैसे के हिसाब से,
ठीक है ठीक है ठीक है जी। ठीक है जी। एंड सो ऑन। ठीक है।
ठीक है। फिर इसको हमने बोला कि अगर लेस देन इक्वल टू 600 है, अगर 600 हुआ तो 650 तो देना ही है, प्लस 830 भी देना ही है,
हाँ। हम्म।
ठीक है ना, प्लस इसमें हम माइनस करेंगे 400 यूनिट, और जो बचेगा वो हमारा जाएगा पांच रुपए तीस पैसे के हिसाब से,
ठीक है जी।
ठीक है। फिर हम आगे अगला लॉजिक देते हैं, अगर a less than equal to हुआ वन थाउजेंड तो दो सौ दो सौ का देंगे छह सौ पचास प्लस आठ सौ तीस प्लस एक हजार साठ, प्लस फिर इसमें देंगे प्लस, और फिर इसमें से हम माइनस करेंगे छह सौ, और जो बचेगा वो मल्टीप्लाई होगा हजार रुपये वाला स्लैब कौन सा है, सात रुपये तिरसठ पैसे,
ठीक है जी। हाँ। हाँ वो तो हाँ। छः छः सौ माइनस। ठीक है सर, ठीक है, ओके।
समझे? फिर अगेन कैलकुले फिर अगेन कैलकुलेशन होगा कि अगर ए ग्रेटर देन 100 हुआ, अब मैं इसे प्लस कर रहा हूं, आप इकट्ठा अमाउंट लिख सकते हैं, ठीक है सर।
हाँ ठीक है सर, ठीक है।
ठीक है सर।
650 प्लस 830 प्लस 1060 प्लस तीस बासठ, ठीक है सर?
ठीक है सर।
प्लस इसमें प्लस इसमें से माइनस क्या करेंगे 1000, और वो मल्टीप्लाई होगा किससे, ग्यारह रुपए पैंतालीस पैसे। ओके सर,
ठीक है सर। हाँ।
अब एंटर मारिए, आ गया रिजल्ट सर,
ठीक है सर।
क्लियर है?
क्लियर है।
यहाँ मैं बारह सौ, यहाँ पे 1240 लिखता हूँ, तिरासी सौ चालीस सही है, बिल्कुल मैनुअल कलेक्शन से मैच कर रहा है।
बिल्कुल क्लियर है सर। हाँ बिल्कुल क्लियर है सर।
और पवन जी मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि आप पहले स्टूडेंट हैं जो इस कैलकुलेशन को एक बार में समझे हैं।
सर क्योंकि मेरा बैकग्राउंड मैथ का है सर।
हम्म, वरना इस चीज को समझाने में।
मैंने मैथ ऑनर्स किया हुआ है।